जहें दोस्तो, क्लास परारंबोस से पहले अनक एडमी के नए जो benefits आपके लिए मिल ले हैं, तो आपको पता दें कि आनक एडमी आपके लिए free plan ले करके आए हैं जिसमें कि आप फिरी में देखें क्या-्क्या लाब ले सकते हैं, तो 500 पलस live class हैं, per week आपको मिलेंगी और उसमें आप doubt clear कर सकते हैं MP के top 50 educator इसमें आपको study कराएंगे और daily और weekly फिरी live mock test होंगे जिसके बाद आप अपना analysis भी कर सकते हैं ठीक है आप किसी भी तैयारी कर रहे हों एक्जाम की MP PSE, MP Police, MP SI, MP Constable कोई भी आप एक्जाम की तैयारी कर रहे हो MP के सब के लिए लाबदायक होगा फिरी 20,000 plus question इसमें cover होंगे all subject के और daily T20 series होती है Monday to Saturday जिसमें 20 minute में 20 प्रिश्णों के उत्तर देने होते हैं तो इसके माध्यम से भी आप analysis कर सकते हैं अभी आपको बता दें कि 2021-22 December के लिए MPGK और current affairs का free revision चल ला है free revision आपके लिए चल ला है जिसमें 20 plus top educator है और 50 plus live session होंगे और आपके MPPSC का premiums MPPSC और MPSI इनकी तैयारी आपको top educator के माध्यम से कराई जाएगी और यदि आप चाहें कि आप subscription plan लेना चाहते हैं जिसमें बहुत सारे लाब है तो आपको बता दें कि subscription plan के अंतरगत आपको complete syllabus आपके जो तैयारी कर रहे हैं उसके batch का कराया जाएगा 10 months का foundation course MPPSC preamps and mens का है जिसमें answer writing practice season होगा हर बीक होगा और आपको बता दें second year foundation batch MPPSC preamps ठीक है उसका आपको फाउंडेशन कोर्स मिलेगा इसका कोई भी आपको टैंसल लेने की जरूरत नहीं है चाहाँ प्रिलियम्स की तैयारी कर रहे हो चाहाँ मैंस की तैयारी कर रहे हो आनकेडमी आपको बहुत तैयारी विवस्तेत रूप से कराएगी इसके बाद 120 days का batch भी target जो है 120 days का उसका भी है और तीन मन्त के लिए भी target है इस प्रकार से आप तीन मन्त के लिए यदि पूरी तैयारी करना चाहाँ तो MP forest service, MP police countable, anti inspector, MP lower inspector कोई भी आप तैयारी करना चाहे तो तीन मन्त में आप subscription पिलान लेकर के तैयारी कर सकते और भी benefits ने subscription पिलान के तो 50 plus top educator जिनको लगवग 8-10 परसों का experience ऐसे educator आपको पढ़ाएंगे पचीस सो पलस live class हैं आपको मिल जाएंगे, every month है class हैं मिलेंगे, आपको सभी subject की doubt clearance session भी अलग से होगा जिसमें आपने doubt clearance कर सकते हैं और Hindi English में class हैं मिलेंगे और notes मिलेंगे, 20,000 plus MCQ daily practice आपको यहाँ पर मिलेंगे, तो आप इसको जरूर लाब ले आन academy का, चली इप class है श्टार्ट करते हैं कई लोग कहते हैं कि स्वर बेंजन बिसर्क तो पढ़ ली लेकिन हमें बहुत संधिया बताईए जो बार-बार पूछी आती हैं जिससे हम थोड़ा उसको भी देख सके तो आप बहुती संधी ले करके आए हैं आप वीडियो को पूरा देखिएगा और चलिए शुरूबात करते हैं सबसे पहला है जगदीस सब्द की सही संधी विक्षित होगी जगदीस का सही संधी विक्षित आपको बताना है तो आपको बता दें कि सबसे पहले तो यह आप पहचानले सब्द देख करके हमने जशी ट्रिक बताई है कि जगदीस में कौन सी संधी होगी तो पर बेंजन मतलब हलंती लगा हो गजे तो फिर आमने बताया था कि प्रस के दोनों तरफ यह देखना है कि सब्द हो उसका अर्थ निकले जगत कोई सब्द नहीं होता ठीक है जगत होता है ठीक है तो जगत धन इस अब इस दोनों में दे दिया हमने गलती से तो जगत धन इस इसका क्या हो जाएगा संधी बिक्षित हो जाएगा आज का बीडिवेदी आप पूरा देख लेंगे तो जितने कॉस्चन उससे डबल तो आपकी तैयारी है उपर से हमें बता देंगे संधी एसे हमें कैसी निकालने है कॉस्चन आ जाए तो आप कैसे आसानी से पहचान सकते ही कौन सी संधी है तो आप जरूर देख लीजिए ठी इसलिए क्या हो गया अनंत्र ना की हो गई उपर बिंदी ठीक है अनुस्वार जिसको बोलते हैं अब यहां पर पूछ रहे हैं परिभासा से संबंदित प्रशन यदि आया आके बाद इई आये तो दोनों मिलकर ए हो जाते हैं यह स्वरसंधी का उधारण है कौन से स्वरसं आपको बता दें गुण स्वरसंधी का उधारण क्योंकि हमने बताया थे एक मात्रा उपर हो जाती है एकी तो कौन सी संधी होती है गुण संधी तो आ के बाद उसको ए हो जाता है ठीक है आपने अभी तक ना देखा हो तो हमारा वीडियो जरूर देख लें संधी वाला जि जिन्दिगी में कभी नी भूलेंगे मेरी गारंटी कभी गलती करके नहीं आएंगे या फिर चैनल की प्ले लिस्ट में जा करके आप संधी का वीडियो देख लें चले अनंत का सई संधी विक्षित अभी बता चुके हैं यह डबल हो गया है अनधन अंत इससे मिलकर क्या ब क्या होता है संधी विक्षित होता है प्रती धन अक्श क्या होता है संधी विक्षित अब यहां A आ आ रहा है, तो E का Y हो गया E का Y के संदी में होता है तो आपको बता दे, एण संदी में होता है ट्रिग भी यहाँ पर अपनी जो बताई थी कि E के पहले आधा कोई सब्द लगा होते हैं आधा अत्ता लगा है तो यहाँ पर एण संंदी हो जाएगी प्रत्यक्ष में, ठीक है, उज्जुल कई बार पूछा जाने वाला संधी विक्षित, जल्दी बताइए भाई, उज्जुल में कौन सी संधी है, तो आपको बता दें, कि उज्ज्वल में जो संदी विक्षित होगा इसका उत्धन ज्वल हो जाएगा तो उत्ता का हो जाएगा जाथ इस पिकार से यहाँ पर बेंजन संदी हो जाएगी ABCD आपको लिखना है कमेंट खोल करके रखें और हमारे बताने से पहले आप लिखे दिया करें जब तक हम डिटील बताते हैं खीक है चले आगे बढ़ते हैं पबन सब्द में कौन सी संदी है पबन तो आपको बता दें कि हमने बताया था एक ट्रिक बताई थी कि जहाँ पर त पोधन अन एक के साथ अपने दो कबर हो रहे हैं समझ लेना कौस्चन यहां पर संदी भी इक्षट भी देख लिया और संदी भी देख लिए तो पोधन अन पोका हो जाएगा पाओ और अन पवन बन जाएगा ठीक है आगे देखें परिभासा से संब्दित प्रशन है कि री के बाद कोई भिन स्वार आता है तो अहां पर यण स्वार संदी होती है कौन सी संदी होती है यण स्वार संदी के होई यावाराला हम पहली बता चुकर यण संदी में क्या आते हैं सब्द में यावाराला दूसरी सब्द में आते हैं इसके पहले कोई सब्द लगे होते हैं तो इस प्रका से यण संदी आप पहचान सकते हैं बागी हमारा वीडियो देख लेंगे तो आपको कोई दिक्तत नहीं होगी आगे मनु विज्ञान में कौन सी संदी है देखें बड़े ध्यान से देखी मनु विज्ञान तो इसका संदी विक्षित जो हो जाएगा भै हो मनाहा प्लस विज्ञान बिसर्का हो गया ओ तो यहां पर बिसर्ग संदी हो गई क्योंकि प्लस के इस तरफ जहां पर बिसर्ग हो इस तरफ स्वर या बेंजन हो वहां पर कौन सी संदी होती है वहां बिसर्ग संदी होती है सबसे जादा पूछा जाने वाला धारण आ गया ह भगवत गीता का संदी विक्षित होगा जल्दी से बता दीजिए भगवत गीता का संदी विक्षित क्या होगा तो आपको बता दें कि भगवत प्लस गीता ताका हो जाएगा दा ठीक है बेंजन संदी हो जाएगी तो भगवत प्लस गीता सी इसका उत्तर ठीक हो जाएगा आगे बताएं तोसको अच्छे लग रहे हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजी एक बार कमेंट करते जाईए मनुरम का संदी विक्षित होगा मनुरम आपको बता दें कि मनुरम का जो संदी विक्षित होगा है बिसर्ग संदी है मनुरम में तो कौन सी संदी है विसरक, तो मनाहा प्लस रम, क्या बन जाएगा, मनूरम, विसरक का ओ हो गया, आगे है यदि A.O, ठीक है, या फिर A.O के बाद कोई भी सवर आए, भिन्नस्वर आना चाहिए, कोई भिन्नस्वर हो, तो इसके स्थान पर करमस आये, आओ, आये या आओ हो जाता से लगा सकते आयादी मतलब आय आदी जिसमें हो आय आदी तो आय आदी मतलब आय आओ आए और आओ ठीक है इसके नाम में बिच्छिद में हो जाएगा आय पिलस आदी इसका बिच्छिद करेंगे इन आय पिलस आदी इससे क्या बनेगा आय आदी I plus Aadhi तो Aadhi में कौन सी संदी है? चलो Aadhi सब्दी में कौन सी संदी है? तो Aadhi सब्दे में सवर संदी हो जाएगे बहुती दीरी सवर याद रखिएगा देखो, बोई हो धारण हैं अब बार बार आते हैं आप देखलो, Anivation कई बार पूचा गया अन्यवेशन सब्द का सुद्ध संदिविक्षित क्या हो जाएगा तो अन्यवेशन सब्द का जो सुद्ध संदिविक्षित होगा बै होगा C आपको जल्दी बताना है हमारी स्पीड से जाद आपकी स्पीड होनी चाहिए ठीक है अनुधन एसन ठीक है तो U को क्या हो जाएगा यहां पर वा हो जाएगा संधी कौन सी हो जाएगी तो आपको बता दें यन संधी हो जाएगी संधी कौन सी है यन संधी अनवेशन में ठीक है क्योंको युआ के पहले कोई यादा सब्द लगा है बता चुकी है ट्रिक आगे देखें जगन्ना सब्द में सही संधी विक्षत है जगन्नाथ ठीक है तो आपको बताएं जगन्ना सब्द का संधी विक्षत पहले कर लो अच्छा जगत प्लस नाथ जगत के नाथ होते न तो तोड़ना जब हमें है तो ये भी देखना है कि प्लस के इस तरब भी जो स विक्षित करते समय जगत मतलब होता है संसार के नात मतलब स्वामी जगन नात यहां पर हो जाएगी बेंजन संदी जगत में क्या हो गया है पर अपने हलंत लगा दिया तो बेंजन हो गया था जगन नात बन जाएगा ताका ना हो जाएगा पंचमबर्ण अभिन का संदी विक भय हो जाएगा सी, अबित धन ना, ताका हो जाएगा ना, इस से मिल कर क्या बनेगा अभिन्य, ठीक है, आगे देखते हैं, यन संदी का संबंद किस संदी विशेष से है, किस संदी के अंतरकात आती है यन संदी, आसानी से आप बता सकते है, कोई दिक्कत नहीं है, आपने पांच भेत पड़े होंगे तो आपको पता है कि यण संदी है ठीक है नबोढा का पूछा गया चली बता दीजिए नबोढा का सही संदी विक्षित क्या हो जाएगा नबोढा तो नब प्लस उड़ा आके बाद उ आ गया तो उ को ओ हो गया एक मात्रा हो गई ओ की तिहां पर नबोढा गुणस्वर संदी हो जाएगी नबधन उड़ा संदी का नाम पूछ ले दिमाल लो नबोढा में कौनसी संदी है तो गुणस्वर है और विक्षित पूछ ले तो नबधन उड़ा ठीक है तो इस परकार से नबधन उड़ा से मिलकर कि क्या बन जाएगी नबोढा ठीक है दोस्तों, बड़ा उकनना है, ठीक है, उढ़ा कोई सब्द नहीं होता, उढ़ा सब्द होता है, आगे बढ़ें, अनन्त का साई संदी विक्षित होगा, अनन्त, जल्दी से बता दें, अनन्त का संदी विक्षित क्या होगा, तो आपको बता दें कि अन प्लस अन्त, इ इत्यादी सब्द का सही संदी विक्षित होगा इत्यादी कई बार पूछा गया है आपको बता दें कि इत्यादी में चली अब आप बताईएगा कौन सी संदी है संदी विक्षित हम बता दे रहे तो आपको बता दें, इती प्लस आदी, ये इसका संदी विक्षित हो गया, ठीक है, ये भी विक्षित करके ही बता दें, इती प्लस आदी, तो ई के बाद आ आ आ गया, तो ई को हो गया या, इतना बता दी, अब आप कमेंट में लेखें कौन सी संदी हित्यादी में, ठीक है, आ रहा है तो उ को हो जाएगा वाह, इसा आधा बचेगा तो मिल करके बनेंगा स्वागतम, ठीक है, तो वाह में आधा सब्द लगा है, तो यहां पर हो जाएगी यण संदी, ठीक है, आगे देखते हैं, उट्डयन, कई बार पूछा गया, लोग गडबल करके आते हैं, उट् अधन डैन, उधन डैनम, उधन डैनम लिखा है सब्धा, तो उतधन डैनम, तो इस पकार से यहाँ पर उधन हो जाएगा, यहाँ इसको वीडियो को पूरा देखें, लाइक और कमेंट जरूर करें, आंगे शेर जरूर करें, और बहुत सारे वीडियो आपको हमारे देखने हो, तो हमारे चैनल टॉप फिप्टी स्टडी, इस पर जाकर के आप देख सकते हैं, प्ले लिस्ट में जाकर के वीडियो में, अगला बिष्णवे का सही संदी वीक्षित, तो आपको बता दें कि विष्णवे का जो सही संदी वीक्षित है, भै हो जाएगा विष्णो धन ए, अब इसका कैसे अपने बनाया है विष्णवे तो आपको बता दें, देखें विष्णो धन ए है, तो विष्णो यहाँ पर O आ रह सब्सक्राइबThom और एकी मातरा इसमें लगा देंगे तो क्या बन जाएगा संधी पूछ सब्द का संधी विक्षित होगा तो उत जुल का तो पहली वता चगोई उत धन जुल पहले हम विक्षित बता चुके है इसमें कौन सी संदी है तो आपको बता दो में बेंजन संदी हो जाएगी ठीक है सरल है आगे बढ़ते हैं रिसी का इस्थृलिंग है जल्ली से बता जीजिए रिशी का इस्त्रीलिंग सब्द क्या होगा तो आपको बताने कि रिशी का इस्त्रीलिंग हो जाएगा ठीक है आगे संदीव इत्यादी का सही संदीव इक्षित होगा इत्यादी का इती धन आदी संदी कौन सी है यान संदी ठीक है तो ऐसे हम महत्पूर प्रस्णों पर चर्चा करते जा रहे हैं और आगे भी वीडियो ऐसे ला करके करते जाएंगे इसलिए चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा जिससे कि आपकी तैयारी अच्छे से हो सके दोस्तों आपको बता दें अनकेडमी और भी कुछ बेनिफेट लेकर क्या दस मन्स फाउंडेशन बैच प्रिलियम्स एंड मैंस अंसर राइटिंग सीरीज चल लई है जो की 22 दिसंबर तक है आप जल्दी से सब्सक्रिप्सन प्लान ले सकते हैं इसका लाब ले सकते हैं और तीन गंटे फिरी डेमू क्लास भी अनकेडमी के माध्यम से आपको मिल रही है जो की MP के फेमस एजुकेटर है बै आपके लिए ला रहे है तो बैस स्टार्ट हो रहा ह जो की 22 दिसंबर से प्लान हो रहा है उससे पहले आप इसका सब्सक्रिप्सन ले सकते हैं इसमें टॉप फैकल्टी आपको मिलेंगी लाइब क्लासेस मिलेगी पीडिएफ नोट बीकली मेगा कोईज होगा और प्रिलीमस की प्रिप्रेशन होगी और आंसर राइटिंग भी आपको उसके लिए सेसन प्रक्टिस सेट होंगे तो आप MPPSC की तैयारी कर रहे हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लें सब्सक्रिप्सन प्लान ले ले और आपको सुमित जैन रेफरर कोड याद रखना है आपको 10% की छूट उसमें मिल जाएगी तो आपको बताते हैं 10-month फा विजबी होगी डाउट किलियर होंगे और सबी सब्सक्राइब कर जाएंगे जो हिसमें कवर किये जाएंगे जैहीं हिट्रीग जो भी आपको सब्सक्राइब कर जाएंगे जिसमें तीन महीने में आपकी पूरी तैयारी कराएंगे, 21 दिसमबर से कोर्ष लॉंच हो रहा है, तो आप जरूर MPSI की तैयारी कर रहे हों, तो आप इस कोर्ष को ले सकते हैं, थ्री मंथ में आपका पूरा सजबेक्टर की तैयारी करा जाएगी, बीकली कोईच होगी, नोट भी प्रोवाइड होंगे, और सभी सब्जेक्ट जो पेपर में पूछे जाते हैं, आपके कवर कराने वाले हैं, तो आपको क्या करना है, आपको पिले इस्टो से डाउनलोड करना है, अनकेडमियक और आपको जाना है MPPSC ब्यापमपर, इसके बाद पिलस में जाना है, पिलस में जाकर के, गेट सब्सक्रिप्सन में आपको किलिक करना है, गेट सब्सक्रिप्सन में किलिक करके आपको एख खुल जाएंगे, कि कौन से हैं आप एक महीने का सब्सक्रिप्सन लेना चाहते हैं तो केवल 1440 रुपे में हैं तीन मन्त का 3600, छे मन्त का 6450, एक साल के लिए जो बैलेड रहता है वह है 7920 का और 24 मन्त का 11,520 का, यदि आप चाहते हैं कि हमें 10% की इसमें भी छूट मिल जाए तो आप सुमित जैन जैसे जी लेखेंगे और प्रोसेस टूपे करेंगे 10% का आपको उसका बेनिफिट मिल जाएगा ठीक है तो आप इस परकासे लाइब किलासों का भी लाब ले सकते हैं और अपने डाउट्स भी किलियर कर सकते हैं बेस्ट का आनंद ले सकते हैं अनकेडमी के माध्यम से तो आप MP के किसी भी एकजाम की तैयारी कर रहे हों क्रेक करना चाहते हों तो अनकेडमी अपसे जरूर जुड़े है